सभी से मैं आह्वान करता हूं कि बड़ी से बड़ी संख्या में पहुंचें अपीलों, और ये मौका हम लोग चूक गए तो न संविधान बच सकता है न लोकतंत्र बच सकता है। आर पार की लड़ाई होगी और हम कानूनी लोग हैं, कानून से लड़ाई, लाठी डंडा हमारा कोई मतलब नहीं है, कानून की लड़ाई लड़ेंगे। एक विधानसभा में, में दो दो वकील मेरे मौजूद रहें जो पार्टी के लिए प्रत्याशी को मदद करें, किसी भी कानूनी सहायता दें, किसी भी तरह धांधली को रोकने का प्रयास करें। तो इसलिए मुझे पूरी आशंका थी और बिहार, बिहार का चुनाव मेरे लिए सबसे बड़ा उदाहरण था, जहां इतनी बड़े स्तर पर धांधली हुई। किसानों को अपने फसल की चिंता, अपने एमएसपी की चिंता, सारी चीजें, और वकीलों को कानून की चिंता, संविधान की चिंता, जिन्हें जिन्हें सब कुछ तो नष्ट हो रहा है। लर्निंग मुख्यमंत्री थे, इस बार परफेक्ट मुख्यमंत्री होंगे और बहुत अच्छी तरीके से चलाएंगे। सरकार पूरी तरह 250 प्लस के साथ आ रही है। और
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। जब से दलाल भांड कॉरपोरेट मीडिया यानी कि तमाम उद्योगपतियों के चैनलों ने तुक्का पोल दिया है, तुक्का पोल यानी कि एग्जिट पोल, तब से एक खेमे में खुशी का माहौल है, दूसरा खेमा गमगीन है। हालांकि वो तुक्का पोल ही है, फिट बैठ गया तो ठीक, नहीं तो कोई अकाउंटेबिलिटी तो फिक्स है नहीं। जो आज सत्ता पक्ष को बहुत भारी बहुमत से जीतता हुआ दिखा रहे हैं, कल के दिन उनको माफी नहीं मांगनी है बल्कि दूसरे पार्टी की तारीफ करनी है। पश्चिम बंगाल का चुनाव या बिहार में 2015 का चुनाव, जिस समय नीतीश कुमार और तेजस्वी साथ मिलकर के लड़ रहे थे, भारतीय जनता पार्टी की तिरपन सीट आई थी, लेकिन इस तुक्का पोल ने डेढ़ सौ से ऊपर उनको सीटें दिखाई थी। खैर, इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन समाजवादी पार्टी ने पूरी तरीके से इस तुक्का पोल को इग्नोर कर दिया है। समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने समाजवादी अधिवक्ता सभा के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप कुमार यादव को निर्देश दिए हैं कि अपनी पूरी अधिवक्ताओं की टीम मतगणना दिन के लिए तैयार कर लो, उन सब लोगों से वर्चुअल मीटिंग करो, तैयारी करो कि हर विधानसभा पर दो-दो अधिवक्ता कम से कम समाजवादी पार्टी की तरफ से जरूर तैनात किए जाने हैं। मकसद है जिन सीटों पर जीत हार का अंतर यानी कि मार्जिन बेहद कम होगा, उन सीटों पर सीएम के सजाती और संघी मानसिकता के जिला निर्वाचन अधिकारी और प्रशासन के लोग कुछ एक गड़बड़ी कर सकते हैं। असली गड़बड़ी पोस्टल बैलेट में की जा सकती है, कैसे ये अगले वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले समाजवादी अधिवक्ता सभा के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप यादव को खुद सुन लीजिए कि वो दो वकीलों की नियुक्ति हर विधानसभा पर क्यों कर रहे हैं। मेरे साथ समाजवादी पार्टी अधिवक्ता सभा के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप यादव जी हैं।
एक पत्र मेरे हाथ लगा, उसमें कहा गया है कि समाजवादी पार्टी हर विधानसभा पर अपने दो दो अधिवक्ता भेजेगी। क्या वजह है इसके पीछे?
और ये तैयारी शुरुआत से ही जैसे आचार संहिता लागू हुई है, हमने भी अधिवक्ताओं के साथ, और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं लगातार मैं अगस्त से संविधान बचाओ संकल्प यात्रा पे था, क्योंकि हमारे देश के संविधान को गहरा संकट इस सरकार ने कोई भी संवैधानिक संस्था नहीं बाकी रखी जिसको ना छेड़ा हो। संविधान को गहरे संकट के दिन में चार महीने लगातार पचहत्तर जनपदों का भ्रमण किया, संविधान बचाओ संकल्प यात्रा चलाई। तो इसलिए मुझे पूरी आशंका थी और बिहार बिहार का चुनाव मेरे लिए सबसे बड़ा उदाहरण था, जहां इतनी बड़े स्तर पर धांधली हुई, कम अंतर से लोगों को किस तरह से सर्टिफिकेट दिए गए, छीने गए, डाटा कुछ दिखाया गया, किया गया, तमाम छेड़छाड़ हुई। तो उससे विशेष सावधानी बरतते हुए मैंने इस पे तैयारी शुरू कर दी थी। इस समय पार्टी से मुझे निर्देश मिला है कि मैं प्रत्येक विधानसभा में, में दो दो वकील मेरे मौजूद रहें, जो पार्टी के लिए प्रत्याशी को मदद करें, किसी भी कानूनी सहायता दें, किसी भी तरह धांधली को रोकने का प्रयास करें। और अधिवक्ता ही एक ऐसा वर्ग है, जब जब समाज पे किसी तरह का अत्याचार हुआ है, जहाँ जहाँ भी कोई, चाहे अपने देश इंडिया में हो, चाहे कहीं विश्व में अन्य देशों में हो, चाहे दक्षिण अफ्रीका हो, नेल्सन मंडेला साहब रहे हों, चाहे ब्रिटेन में मार्क फ्लेचर रहे हों, चाहे अमेरिका में अब्राहम लिंकन रहे हों, इन सब ने व्यवस्था परिवर्तन किया है और बड़े बड़े अत्याचार के खिलाफ खड़े हुए हैं। तो ये अदम साहस अधिवक्ता में है,
तो हर हर विधानसभा पर दो अधिवक्ता रहेंगे।
दो दो अधिवक्ता रहेंगे। इसके अलावा भी मैंने पहले से इसकी तैयारी पुरजोर तरीके से अधिवक्ता होने के नाते और भी मैंने एक पाँच पाँच प्रत्येक जनपद से पाँच पाँच लोगों को लेकर के मैंने समाजवादी अधिवक्ता सभा निर्वाचन डिजिटल हब का गठन किया, जिसकी चार मीटिंग है, इसे वर्चुअल मीटिंग मैं लगातार हर दो चरण के लिए लगातार मीटिंग करता रहा।
अच्छा।
पांचवी मीटिंग आज भी हो चुकी है। विशेष तैयारी मेरी है। मैंने अधिवक्ता सभा के जो भी पदाधिकारी थे उनको और जो समाजवादी पार्टी में आस्था रखने वाले अधिवक्ता हैं उन सबसे मैंने विशेष आग्रह किया है कि वो पूरे अपने ड्रेस में पूरी तरह से इस संविधान की इस लड़ाई में, और संविधान तभी बचेगा जब ये आताताई सरकार जाएगी।
अच्छा, मतगणना में धांधली की आशंका क्यों है आप लोगों को?
ये बिहार चुनाव सबसे बड़ा उदाहरण है और मैं कुछ चीज़ें तो डाटा लाया हूँ आपके साथ जिन्हें मैं बताऊंगा।
अच्छा, क्या?
जैसे कि यहाँ लक्ष्मी सिंह जी यहाँ की आईजी हैं लखनऊ जोन की, उनके हस्बैंड राजेश्वर सिंह जी सरोजिनी नगर से प्रत्याशी हैं। एक घटना आपको बता दूं। दूसरी, बागपत के सांसद सत्यपाल सिंह जी के दामाद एसएसपी विपिन टांडा जी गोरखपुर के एसएसपी हैं, ये हैं इनको। तीसरी, आप श्रुति सिंह जी, ये डीएम इटावा, ये आंध्र प्रदेश कैडर की हैं, जिनका 2020 में डिप्टेशन समाप्त हो रहा था, केवल मुख्यमंत्री के सजातीय होने के नाते इन्हें डिप्टेशन बढ़ा दिया गया और आज भी ये डीएम के स्तर पर तैनात हैं। ये तीन घटनाएं।
ये महत्वपूर्ण चीज़ें सूचना आपको बता दूं। चौथी बात आपको दूं कि पश्चिम बंगाल में आचार संहिता लागू होते ही विपक्ष ने, जैसे विपक्ष वहाँ भारतीय जनता पार्टी जैसे ही आवाज़ उठाई, वहाँ के ADG law and order, DGP दोनों हटा दिए गए। इसके अलावा कई डीएम एसपी हटा दिए गए, तीन तीन निर्वाचन अधिकारी हटा दिए गए। हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में समाजवादी_पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष जी हैं माननीय नरेश उत्तम पटेल साहब, उन्होंने तीन तीन बार इन पत्र लिखकर इन बातों की जानकारी दी, लेकिन यहाँ पर सरकार को, आयोग को कोई पूंछ कान में उनके जूं नहीं रहेगा और उन्हें कोई परिवर्तन नहीं किया। एक औपचारिकता पूर्ण करने के लिए डीएम शाही जी को गोंडा से हटाया, कुछ औपचारिकता पूर्ण, ये दिखावा मात्र, लेकिन इससे हमें
अच्छा, ये मानते हैं कि अमूमन चुनाव आयोग जिस तरह से सख्ती बरतता है उस तरीके से सख्ती नहीं बरती गई।
जी। बिल्कुल नहीं बरती गई। पूरा ये इससे बड़े उदाहरण और क्या हो सकते हैं कि इतनी शिकायत के बाद, यही तो है आयोग की कि अगर किसी का रिश्तेदार कोई सिद्ध करता है कि कैसे आप पक्षपात मान सकते हैं। अब जब जिनके, जिनकी वाइफ जो है वहाँ से आईजी जोन हो और वो चुनाव प्रभावित नहीं कर सकते, इससे बड़ा उदाहरण क्या हो सकता है। और योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में मुख्य सचिव रहे अनूप चंद पांडे जी को चुनाव से ठीक पहले उन्हें चुनाव आयुक्त बना दिया गया। तो इस तरह की चीज़ें चुनाव से ठीक पहले होना, इससे बड़ा और किस चीज़ पे, मेरे पास तो बीस उदाहरण है, लंबा इंटरव्यू होता तो मैं सब बीस उदाहरण आपको दे सकता था, लेकिन ये कुछ चीज़ें आपको उदाहरण के तौर पे बता रहा हूँ।
हम्म।
आप विस्तार में जाना चाहेंगे तो और विस्तार में मैं बता सकता हूँ।
अच्छा, राकेश टिकैत ने भी किसानों से अपील की है कि बोरिया बिस्तर लेकर के मतगणना स्थल पर पहुंच जाओ।
जी। जिन्हें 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 किसानों को अपने फसल की चिंता, अपने एमएसपी की चिंता, सारी चीज़ें, और वकीलों को कानून की चिंता, संविधान की चिंता, जिन्हें जिन्हें सब कुछ तो नष्ट हो रहा है, तो जिन्हें जिन्हें बिल्कुल हमने सुनाई दी राकेश टिकैत साहब बड़ी तैयारी में, बहुत बड़ी ताकत कि बीस बीस हज़ार किसान इकट्ठा हो जाएं। हम लोगों ने भी कहा है, वकील का तो आह्वान किया है, साथ साथ आम जनता का भी कि जिन्हें संविधान की चिंता है, जिन्हें इस देश में अच्छी सरकार लोकतंत्र जीवित रखने की चिंता है, उन सब लोगों का आह्वान साथ साथ मैं कर रहा हूँ, एक समाज का जागरूक प्राणी होने के नाते। क्योंकि अधिवक्ता हैं इसलिए हमसे हर वर्ग जुड़ा हुआ है, तो हम सबका आह्वान कर, हमारे पास हर तरह के क्लाइंट आते हैं, सभी वर्ग के लोग आते हैं, तो सभी से मैं आह्वान करता हूं कि बड़ी से बड़ी संख्या में पहुंचें अपीलों। और ये मौका हम लोग चूक गए तो न संविधान बच सकता है, न लोकतंत्र बच सकता है, और इसकी चिंता लभी लभी सभी लोग कर चुके हैं। आर पार की लड़ाई होगी और हम कानूनी लोग हैं, कानून से लड़ाई, लाठी डंडा हमारा कोई मतलब नहीं है, कानून की लड़ाई लड़ेंगे। इसलिए बड़ी संख्या में हम लोग अधिवक्ता साथी बड़े पैमाने पे, और मुझे पूरा विश्वास है, और अधिवक्ता इसलिए भी रहेगा कि इस अधिवक्ताओं के हित में आज तक जितना भी कार्य किया है वो समाजवादी_पार्टी ने किया है, माननीय नेताजी श्री मुलायम सिंह यादव जी ने किया है, उसके बाद माननीय श्री अखिलेश यादव जी ने किया है। आप पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिण तक जहां भी जाएंगे, अगर वकील के सर पे छत है जी,
अच्छा, आप, अच्छा, आप अधिवक्ता हैं, अधिवक्ता हैं तो इसी के लिए पूछ लेते हैं कि अधिवक्ताओं के लिए क्या किया है।
आप बता दिया मैंने कि आप पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिण तक, आप जहां भी कचहरी से लेकर के जिला न्यायालय से लेकर हाई कोर्ट तक जहां जहां जाएंगे, अगर वकील के ऊपर छत देने का काम किया है किसी ने किया है तो समाजवादी पार्टी ने किया, माननीय नेताजी श्री मुलायम सिंह यादव जी ने किया। और विश्व का विशालतम हाई कोर्ट बनाने का जिसकी विश्व भर में चर्चा है वो माननीय श्री अखिलेश यादव जी ने किया है।
सरकारी वकीलों में भी हिस्सेदारी का ख्याल रखा जाएगा?
बिल्कुल रखा जाएगा। और हमारे मुख्यमंत्री जी तो जैसा कई बार कह चुके कि बिल्कुल वो पिछली बार लर्निंग मुख्यमंत्री थे, इस बार परफेक्ट मुख्यमंत्री होंगे और बहुत अच्छी तरीके से चलाएंगे। और जो भूलें हुई हैं उनसे सबब लेकर के उन्होंने कई बार कहा भी है कि इस बार व्यापक पैमाने पर सभी की भागीदारी, टिकटों में उन्होंने सभी वर्ग की भागीदारी की है, सभी ओबीसी वर्ग को सबसे ज़्यादा बहुत बड़ा सामाजिक समीकरण और सबको साधा गया है, उसी के तहत सरकार में भी भागीदारी की।
तो आप कॉन्फिडेंट हैं कि सरकार आ रही है?
सरकार पूरी तरह 250 प्लस के साथ आ रही है और सारे गठबंधन मिला करके, और इस तरह से अगर हम लोग धांधली पूरी तरह से लोग और पूरी जिस तरह हमारी तैयारी है तो 300 के पार भी जा सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन कुछ भी हो जाए 250 से हम बड़ी मार्जिन से जीत रहे हैं, जिसमें भाजपा कतिपय प्रयास करने के बाद भी 250 से नीचे समाजवादी पार्टी को नहीं ला सकती। संविधान पर मैं बात कर रहा था, एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपसे मैं करना चाहता हूँ कि जिस देश में सुप्रीम कोर्ट के चार चार जजेस को बैठ करके बाहर कर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की नौबत आ गई हो और ये कहना पड़ा हो कि इस देश में ज़्यादा दिन तक लोकतंत्र जीवित नहीं रह सकता, और इससे बड़ा संवैधानिक हनन का कौन सा उदाहरण होगा। और उसी संविधान में मतलब जितने भी कमीशन हैं वो सब, उसमें चुनाव आयोग भी है, आईएएस भी है, जहाँ पे बिना परीक्षा के बत्तीस बत्तीस आईएएस बिना परीक्षा के बना दिए गए हों, मानवाधिकार आयोग ने इतनी इतनी नोटिसेज जारी किया हों इस प्रदेश में और इस सरकार के ऊपर, और सुप्रीम कोर्ट ने काउंटर ना दाखिल कर पाए हों, वहाँ जवाब ना दे पाए हों, इससे बड़ा और क्या उदाहरण मिल सकता है जहाँ पे उसी जज के खिलाफ जिसके खिलाफ यौन शोषण का आरोप हो, उसी जज को उसमें जूरिस्ट नियुक्त करना, उसी जज से जांच कराना और उसके बाद बरी कर देना, इससे बड़ा और ज़्यादा उदाहरण भ्रष्टाचार का क्या मिल सकता है। और इससे ज़्यादा संविधान की चिंता कब की जाएगी? अगर ऐसे में हम चुनाव आयोग से सजग नहीं होंगे, हम बहुत आरोप नहीं लगा रहे हैं, सारा आवाज़ हम इसलिए उठा रहे हैं कि लोगों का लोकतंत्र पे विश्वास बना रहे, लोग बढ़ चढ़ के मतदान करें कि हमारे वोट का महत्व होगा और भविष्य में इससे वोट बढ़े नहीं, नीचे धीरे धीरे मतदान गिरता जाएगा और लोग मतदान का बहिष्कार करते जाएंगे, तब भी लोकतंत्र समाप्त हो जाएगा। तो लोकतंत्र को जिंदा रहने के लिए ये चिंता और चिंतन करना बहुत आवश्यक हो गया है।
आपने जिस तरह के आरोप लगाए, उत्तर प्रदेश में चीफ सेक्रेटरी को से, सेवा विस्तार दिया जाता है और वो बिना ज्वाइन किए चुनाव आयोग की मीटिंग में चले जाते हैं। इन तमाम सारी चीज़ों को देखते हुए लगता है कि ब्यूरोक्रेसी कहीं ना कहीं निष्पक्ष नहीं रह गई है। लोकतंत्र को बचाने के लिए जो आपका प्रयास है कि वकीलों की नियुक्ति की जाएगी, अच्छा प्रयास है। हम भी उम्मीद करते हैं नेशनल जनमत की तरफ से कि मतगणना किसी के पक्ष में भी जाए, लेकिन वो निष्पक्ष हो, पारदर्शी हो। देखते रहे नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान।